नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल जैसफाल होमस्टे में दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि आप Make My Trip में अपनी प्रॉपर्टी में फोटो किस प्रकार से एड़ कर सकते हैं तो इसके लिए आपको Make My Trip के एक्सेनेट पेज को लॉग इन करना होगा लॉग इन करने के बाद में जब भी आपके पास यह नया पेज ओपन होगा आपको लेफ्ट एंड साइड में देखना है काफी सारे टैब्स यहां दिये हुए आपको यहां पे Property Information के टैब में जाना है, क्लिक करना है जब एक New Page ओपन हो जाएगा तो इसमें आपको Photos and Videos का Option बीच ओबीच दिखाई देगा इसके Details में आपको क्लिक कर देना है यहां आने की बाद आप देख सकते हैं कि काफी सारी Photos हैं, यहां पे आपको एक और Photo Add करना है तो यहां पे Add Photo and Video का Option आपको दिखेगा इस पर आपको क्लिक करना है जो भी आप Photo Select करना चाहते हैं वो आप Select कर लेजे, आप एक एक करके भी Photo Select कर सकते हैं या एक बार में पाँच फोटो भी Select कर सकते हैं पाँच से ज़्यादा Photo नहीं होना चाहिए, या तो आपके Smartphone से खीच हुई रहे या फिर DSLR Camera से खीच हुई रहे अच्छी Quality की फोटो रहे तो जादा अच्छा होगा, जादा जल्दी Approve होगी ये मैंने एक Photo Select कर लिया है और इसके बाद मैं Open पे इसको प्रेस कर देता हूँ ये फोटो मेरी आ गई है यहाँ पे, अब मुझे क्या करना होगा, Add Tags हम चाहें तो इसको Skip भी कर सकते हैं पर अगर हम Tag डाल देंगे तो जिनको ये Photo Approve करना है मतलब Make My Trip को उनको ये जानकारी रहेगी कि फोटो किस जगे की है इसलिए हम यहाँ पे Tag mention करते हैं जैसे कि इस Photo के पीछे Garden लिख रहा है तो मैंने इसको Confirm कर दिया है, बस इसी प्रकार से Photo Upload की जाती है One Media Uploaded Successfully लिखे आ जाता है, इसका मतलब Photo आपकी Upload हो गई है अब इस Photo को Under Review के लिए भेजा गया है, ये Under Review को सेक्शन आपको दिख रहा होगा जब Photo Upload हो जागी तब ही ये Under Review को Option ओपन होगा यहाँ पर देख सकते हैं, ये Photo Under Review के लिए गई होई है Make My Trip Company या उसका Board या उसका Software या जो भी आप कह दे उन्होंने इस Guideline को बनाया हुआ है कि ये Photo Guideline के अंतरगत है या नहीं उसके बाद ही ये Photo Upload की जाएगी मतलब Photo Property से Related होने चाहिए Property का कहीं न कहीं उसमें Photo देखना चाहिए मतलब लगना चाहिए कि ये Property की Photo है ऐसा नहीं लगना चाहिए कि कि किसी और जगे या किसी और चीज की Photo है इसलिए Under Review के लिए ये जाती है इसके लिए Maximum दो दिन का समय लगता है Working Days होना चाहिए कभी-कभी Photo अगर बहुत ही अच्छी, Quality की है, सब कुछ अच्छा है तो पांच मिनट में भी Approve हो जाती है पर कभी-कभी दो दिन का समय भी लग जाता है मान लीजे कमपनी को Photo Approve नहीं करना है तो वो दो दिन से जादा समय तक यहाँ पे Under Review के लिए शो करती है इसका मतलब आप समझ जाएगा कि वो Photo Upload नहीं होने वाली है या कभी-कभी Reject करके भी आ जाता है तो भी आप समझ जाएगा कि Photo Reject हो चुकी है आशा करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा अच्छा लगा है तो इस चैनल को Like कीजे दोस्तों के साथ शेर कीजे सब्सक्राइब कीजे धन्यवाद